बिसमिल्ला रहम रहाई मस्लाम अलेकम डियर स्टुटेंट्स आज के जह हैं लेक्चर उसमें हमने पढ़ना है रिकर्जिव डेफिनिशन जो हमने पिछले लेक्चर के अंदर कंटीन्यू किया था और साथ में रेगुलर एक्सप्रेशन इंचाला ताला आज हम शुरू करेंगे तक हम अगले लेक्चर से फाइनाइट अटो मेटा को डिसकस कर सके ठीक है और उससे अगले लेक्चर में इंशाला हम पढ़ेंगे और अभी यह तीनों टापिक्स हो जाएंगे तो रेगुलर एक्सप्रेशन ट्राइशन ग्राफ्स और फाइनाट अटो मेटा यान नौन रेगुलर लेंग्विजस की तरफ जाएंगे ठीक है जिसके लिए हम पुश्डाउन आटो मेटा बनाएंगे लेकर उससे पहले हम ग्रामर के एक पॉर्शन को अच्छा खासा स्टडी करेंगे जिसमें रेगुलर अग्रामर भी होंगी और नौन रेगुलर अग्राम मेशीन भी पढ़ेंगे क्योंकि उसमें आटपुट है और साथ में जो है पोस्ट मेशीन के साथ साथ ट्यूरिंग मशीन तो मॉस्ट इंपोर्टन टॉपिक उजिन से निकल गया था तो वहां ता कम जाएंगे तो यह हमारा कोर्स का फ्लो होगा इंशाला ताला जिसको हम फ दूसरी चीज़ आपको इसमें समझ नहीं है वह यह कि इसकी वर्किंग कैसे है ठीक है हमने सेट्स को मुक्तित तरह से डिफाइन किया उनमें एक रिकर्जिव डेफिनिशन थी रिकर्जिव डेफिनिशन हमने कहा कि जो बेस ऐलिमेंट से हम वहां से शुरू करेंगे बेस ये बेसिकरju वो होते हैं जिनकी बेस्ज पे बाकि सारे वर्ड बन सकते हैं ठीक है और पिर हमकरते हैं कि वह हम यह सारे डेफिन आपको इस तरह से आप को bye इसको आपके अल्गोज और जो आपकी प्रोग्रामिंग है उससे रिलेट करूँगा ताकि आपको यह समझ आजए पहला कि यह रिकर्जिव है तो इसको रिकर्जिव क्यों कहा गया है दूसरा इसकी वर्किंग क्यों होगी ठीक है अच्छा तीन स्टेप्स हैं पहला स्टेप इससे मुराद क्या है यह अगली स्लाइड में चला समझ में आ जाएगा रूल्स पर कंस्ट्रॉप्टिंग मोर्ड्स और डिफाइन दे लेंग्विज यह दूसरे स्टेप के अंदर होता है और तीसा स्टेप तो आप समझे कॉपी पेस्ट है अब लेंग्विज है पलेंड कर दें तो वो स्ट्रिंग सेम रहें ठीक है जैसे वन जीरो वन को रिवर्स इसका क्या है वन जीरो वन नहीं है ठीक है जीरो वन जीरो का रिवर्स का है यही है जीरो जीरो का रिवर्स भी जीरो जीरो है और सिंपल वन का रिवर्स तो वैसे भी वन है ठीक है तो हमारे पास अब alphabet set के अंदर दो ही characters हैं A और B तो हम शुरू कैसे कर सकते हैं यानि कौन से ऐसे words होंगे इस language में, palindrome में जिन से हम start कर सकते हैं और उन्हें की बागी सब words बना सकते हैं पहले तो आपको यह identify कर रहा है तो suppose हम कहते हैं कि जी empty string सबसे बुनियादी string होता है यानि power set के अंदर अगर हम सारे sets को शामिल करना चाहें तो पहला set कौन सा होता है, पहला subset वो empty set होता है, ठीक है तो null string एक ऐसा string है, जिसको reverse करें तो null is null तो उसमें फरक नहीं पड़ता है, तो it is a palindrome ठीक है, तो null string भी एक palindrome होता है इसी तरह अगर हम single एक ही character को consider करें, तो a is also a palindrome, क्यों इसको आप reverse में read करें, या जिस तरह भी read करें it's the same, ठीक है, इस तरह simple b b ठीक है, या b क्यों क्या हो गया simple b b ऐसा है, उसको reverse में read करें, तो it's only one element, तो आप इसको forward read करें या backward, it will be the same, ठीक है it will be a palindrome, अच्छा ये तो थे zero length palindrome और ये empty string और a और b जो हैं ये हैं one length palindrome, two length के palindrome भी हो सकते हैं, तो two length के palindrome हमने अगर बनाने हो तो हम किस तरह से बनाएंगे ठीक है, देखें पलिंड्रोम वो होता है जिसका reverse same वो ही हो, इसको बार बार जहन में रखिएगा, अब आपको इसकी में working समझा देता हूँ देखें, null string है, ये तीन element पहले हमने कर दिये declare, उसके बाद हम इन तीनों के उपर एक operation perform करने जा रहे हैं, वो क्या कि इन तीनों के left और right के उपर हम A को concatenate कर रहे हैं, तो A के A है, इसके left पह अगर हम A लगाएं और right के पहर भी A लगाएं, तो क्या बन जाएगा, 3 A's B है, इसके left पह एक A append लगाएं और right पह भी एक A append करें, तो क्या बन जाएगा A, B, A, null string है तो null string के right पह एक A लगाएं, और इसके, sorry, left पह और फिर इसके right पह एक A लगाएं, तो it will become a double A जब null string की हैसियत उस पकहत है, जब तक वो एक अकेली entity है अगर ये यानि, it cannot be a part of word, ठीक है, क्योंकि null means there are no characters, तो zero, zero character है यहाँ पहे, तो अगर इसके left और right पह एक character लगा दिया तो ये खुद ही vanish हो जाएगा, it will become a, it will not become a, lambda a, तो अब हमारे पास क्या हो गए, तीन और palindroms आ चुके हैं, जो पहले palindroms थे, उनके left और right के ओपर हमने क्या लगाया है, a तो हमारे पास तीन नए palindroms बन गए, अच्छा, अगर उसी के left और right पह हम लगाते है, b for example, it will become b, a, b ठीक है, तो ये भी palindrom है, it will become three b's, b, b, b ये भी palindrom है, और अगर ये है null string, तो इसके left और right पर एक एक, b लगाया है, तो इसके left पर एक, b लगाया, तो इसके left पर एक, b लगाया, इसके left पर एक, b लगाया, इसलिए तो अगर हम reverse में, तो फरक नहीं आएगा, अच्छा, अब देखें, length 0 से, आपने, इसी formula की मदद से, length 2 के, जो palindroms थे, वो आपने बना लिए, और length 1 से, आपने क्या मना लिए, length 3 के, अच्छा, अब अगर, यही step, recursively, इनके उपर लगाया जाएगा, length 2 और length 3 के उपर, तो देखें, यहाँ पर length 4 के palindroms बनना शुरू हो जाएंगे, और यहाँ पर length 5 के palindroms बनना शुरू हो जाएंगे, ठीक है, और इस तरह, अगर इनक के उपर recursively लगाया रहा है, तो length 6 और length 7 के palindroms बनना शुरू हो जाएंगे, तो null string से start करते हुए, left और right पर अगर हम characters को add कर रहे हैं, एक जैसे, तो हमारे पास even length के palindroms बनते हैं, ठीक है, और अगर single single character के left और right के उपर हम palindroms को build दनना शुरू करें, तो हमारे पास odd length क palindroms बनते हैं, लेकिन formula same है, आपने initially empty A और B को include किया, palindroms के set में, और फिर palindroms के set में, जो कुछ था recursively बार बार उस पे विया formula apply किया, formula क्या था, कि palindroms के set के अंदर जो कुछ भी है, उस हर एक element के left और right के उपर A और अगर हम दूसरी दफ़ा B लगा दें तो हमारे प working मैंने किया, इसको हमेरी recursively लिखना है वास, तो यह है, अगर आप इसको Elgos के point of view से देखें, तो initially there is a set, इसके अंदर सिरफ तीन elements है, empty A और B, यह आपके declare करते है step number one में, step number two में आप क्या लेखते हैं, कि for all, it's just like a for loop, ठीक है, कि for all is equal to zero to n, यह for all is equal to one to n, तो do this for all these items, तो हमें इसको इसको इस तरह भी लगते हैं, for all x belonging to this palandrome, तो आपने करना क्या है, कि जो भी elements हैं, चाहिए वो empty है, A है या B है, suppose that is x, x denote कर रहा है किसी भी element को, ठीक है, तो उसके left और right पे, एक A को concatenate करके, एक element नया बना लेंगे, और इसी तरह B को left और right पे concatenate करके, एक नया element हम बना लेंगे, तो initially तीन element थे, तो हमारे पास इससे, दो इसके लिए, दो इसके लिए, और दो इसके लिए total 6 elements नए बन जाएंगे, जो हमने यहाँ पे, एक, दो, तीन, चार, पांच है, थ्री A's, और B, A, B, A, B, A, 3 B's, 2 A's, and then 2 B's, A, 6 element हमने बनाएंगे, अगले step में यह मजीद बन जाएंगे, और अगले step में इसको अगर हम बारी-बारी करते जाएं, ठीक है, तो यह मजीद बन जाएंगे, इनको भी हमने इस set के अंदर add कर कर सकते हैं, कोई भी word ऐसा नहीं है, जो अगर आपको दिया जाए, तो उसको हम इसके जरीए, construct ना कर पाएं, दो rules के जरीए, ठीक है, यह तो था, यह वो form थी, जो आपकी algorithm के ज्यादा करीब थी, अब हम इसी को, अपनी, जो convention हमारा चल रहा है, उसके अंदर लिख रहे है पहला step के MTA and B are in palindrome, and number two, if X is in palindrome, means X can be any element, X can denote all the elements one by one, then AXA and BXB will also be in this palindrome set, ठीक है, and at step number three, we write the same statement, के no strings except those constructed in above two steps are allowed to be in this set, ठीक है, ताके हमारी तारीफ जामे माने हो जाए, ठीक है, इंक्लूजिव एक्स्लूजिव हो जाए, ताके हमारी तारीफ जामे माने हो जाए, हो जाए, ठीक है, यह बात है, क्योंके, definition complete तब होती है, mathematically we have to be very precise, कि अगर हमें कहा जिस टीम में कौन कौन है, और हमने कहा जिस टीम में ये भी है, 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 लेकिन हमने ये नहीं कहा कि कौन कौन नहीं है, तो ये possibility इसमें होती है, कि और elements हो सकता है, इसमें शामिल हो सके, ठीक है, लेकिन ये step number three इसको ensure कर रहा होता है, कि जितने बोले हैं, उतने ही हैं, जितने नहीं बोले हैं, उतने नहीं हैं, तो ये चीज़ जो है, इसको इसलिए यहाँ पर रखा जाता है, ताकि हमारी definition complete होती होती है, तो अब उमीद आपक कुछ समझ में आ गया होगा, कि ये जो तीन step हम लिखते हैं, और इसको हम recursive definition कहते हैं, और हम इसमें लिखते हैं, if x is in this set, then this, this, this is also in this set, तो उसका मकसद क्या होता है, और recursive definition असल में है क्या, ठीक है, तो अमीद है, जो confusion आपकी पहले थी, अब दूर होगी होगी, अब ये practice question है, ठीक है, ये practice question ungraded है, देखें, question क्या है, कि यहाँ आपको बताना है, कि ये कौन सी language है, ठीक है, इसकी descriptive definition देनी है, तो उसने हमें step 1 में दिया हुए है, जी, these two strings are in this language, a, a and b, b, तो हम इसको लिख लेते हैं, जी, a, a, and b, b, are in this language, ठीक है जी, अब ये कह रहे हैं, कि ये जो दो elements हैं, इनके शुरू और end के अंदर, ठीक है, अगर हम s लगा दें, ठीक है, इन दो elements के उपर, इनी की base पर, तो वो भी इस language का part बन जाएंगे, और s क्या चीज़ है, s is sigma star, sigma star means any possible combination of a's and b's, को कि यहाँ पर हम sigma के अंदर, यानि alphabet के अंदर a और b ही consider कर रहे हैं, ठीक है, तो any possible combination of a's and b's, ठीक है, तो it can be a, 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 it can be b, a, a, b, it can be a, b, b, a, it can be b, a, a, b, so whatever the combination is that is allowed, लेकिन यह two a's या two b's compulsory है, ठीक है, तो हमारे पास देखें, इनकी, यह तो हर एक का part बनेंगे, इसके left और right पर कुछ भी लग सकता है, sigma star means any combination, any number of characters in any combination, whether a or b, star का मतलब है, अब चाहें तो किसी side पे include ना भी करें, ठीक है, यह दोनों side पे कोई character include ना करें, तो that will become the same, तो हमारे पास जो language बनेगी, उसके अंदर वो सारे के सारे words होंगे, जिसके अंदर a a या b b है, या या sub string a a या sub string b b is a part of the words of all the strings, या आप यह कह सकते हैं, at least two consecutive a's or at least two consecutive b's, ठीक है, तो यह recursive definition हमें किस set को define करती है, तो it defines a set of words, in other words a language l, defined over the alphabet a b, containing strings having at least two consecutive a's or two consecutive b's, क्योंकि इनी की base पे बाकी सब बन रहे हैं, तो इस वज़ा से कोई भी string ऐसा नहीं होगा, जिसमें दो a या दो b ना हों, हर string के अंदर, हर word के अंदर, दो a's या दो b's compulsory होंगे, ठीक है, similarly, एक अगली example है, उसको आप देख लीजिए, यहाँ थोड़ी सी definition चाहिए है, एक तो यह है कि initially हमारे पास सिरफ दो a's है, उसके बाद, हमारे पास क्या है, लेफ्ट और राइट पे s add हो सकता है, इसी के, ठीक है, और वो लेफ्ट और राइट पे जो s add हो रहा है, वो s क्या है, b star, so s belongs to b star, previous example में क्या था, s belongs to sigma star, और sigma means alphabet set, alphabet set के अंदर हमारे पास दो character थे, a और b, यहां alphabet set के अंदर characters a, और यह b हैं, दो ही character है, लेकिन यह sigma star नहीं, सिरफ b star है, इसका मतलब b के possible combination होंगे, a और b के combination नहीं होंगे, ठीक है, सिरफ b के combination, यानि any number of b's can follow and precede these two a's, तो यह दो a तो compulsory हैं, और इसके अलबा और कोई a नहीं आएगा, क्यों, left और right पर किसी a का इदाफा ही नहीं हो रहा है, सिरफ b का ही इदाफा हो रहा है, ठीक है, तो यह जो language है, यह उन सारे words को represent कर रही है, जिसमें a सिरफ दो ही हैं और अकठे हैं, और b किसी भी तदाफ में हो सकते हैं, शुरू में या बाद में जो भी हैं, ठीक है, तो हम इसको लिख सकते हैं, a language l, defined over the same alphabet set, containing strings having exactly two consecutive a's and any number of b's, इस definition से, जो, यह जिस language को represent कर रहा है, जिस set of words को represent कर रहा है, उसमें हर word में, क्या होगा, हमारे पास, दो a's होंगे, और वो दोनो a's consecutive होंगे, और b के ओपर कोई restriction नहीं है, because star, b star means any number of b's, without any restriction, there may be 1000, there may be 2 crore b's, there may be only one b's, and there may be none, ठीक है, at either side of this double a, either left or right, ठीक है, अब अगला question, यह रिकर्टिव definition की हमने revision करवा दिया, आपको जो पिस्टर लेक्चर के दार हमने discuss किया था, और उसका जो big words थी, वो आप लोगों की अमीदा अब दूर हो गई होगी, अगर still, there is something that you want to learn, और कोई चीज अभी भी थोड़ी सी confusing है, तो आप इसको rewind करके दुबारा से सुनिये, फिर rewind करके दुबारा से सुनिये, फिर भी समयनी आता, आप बेखोफ होके, जो है, उसको group में discuss करें, एक दूसरे को answer करें, ठीक है, मैं observe कर रहा होगा इसको, और फिर मैं देखूंगा, कोर लेंगविज की आपको जो है, वो रिकर्जिव डेफिनिशन देनी है, और वो क्या है जी, रिकर्जिव डेफिनिशन की जो लेंगविज है, उसकी रिकर्जिव डेफिनिशन हमें देदें, देखें, अगर आपको मैं कहूं कि what is the definition of natural number तो आप मुझे बता सकते हैं, because you already know what is a natural number or what natural numbers are लेकिन अगर आपको ये पता ही नहीं होगा कि कोई language असल में है क्या तो आप उसकी definition कैसे देंगे अबल तो आपको पहले समझना है कि वो language क्या है सबसे पहला step है कि what are regular expressions उसके बाद हम देखेंगे कि regular expressions हमने अगर generate करने हो या उसके set में all possible regular expression अगर हमने किसी rules के जरीए बनानी हो तो वो rules हमारे पास क्या है वो हम step number one or two के अंदर बता देंगे जैसे हम एक जिफ definition के अंदर बताते हैं बच्चो लेकिन अभी तो ये का regular expression है क्या अच्छा अच्चंबे की बात है कि ये regular expression आप लोगों ने use की है ठीक है कैसे use की है अभी हमने कहा B star B star means any possible combination of B तो B star is a regular expression ठीक है तो regular expression वो formula होता है असल में जिसके जरीए आप words को generate कर सकते हो जैसे A star means any possible combination of A including empty string तो A star is a regular expression because it can generate words ठीक है at least it can generate one word ठीक है तो इस तरह की कोई भी चीज फॉर एजमपल A star और B star और A plus B जिससे कमसकम हम एक word generate कर सकें whether it is a null string ठीक है तो वो एक language होगी हाँ अगर कुछ generate ही ना हो सके उससे तो इसका मतलब यह होगा कि यह लेंग्विज ही नहीं है क्योंकि empty language means there are no word in this language और if there are no word so it means वो लेंग्विज है यह नहीं ठीक है तो इस चीज को देन में रखिएगा इसी तरह अगर आप लिखें A plus तो इस जनेरेट आल पसिबल combination of A's but not including the lambda ठीक है और यह लेंग्विज आप उससे define कर सकते हैं तो यह जो दो languages बनाई है A star ने एक language बनाई है suppose L1 जिसके अंदर यह सारे elements है और A plus ने एक language बनाई है L2 जिसके अंदर यह सारे elements है तो यह दो जिस तरह हम recursive definition के जरिए languages को build कर सकते हैं इसी तरह हम regular expression के जरिए यह भी language को build कर सकते है regular expression set की representation का एक मुस्तकिल method है ठीक है so for languages L1 and L2 A star and A plus are the regular expressions क्यों यह regular expression इन सारे elements का एक formula है ठीक है उसको उसका pattern है ठीक है कि इसके अंदर यह जो सारे elements L2 के अंदर है A plus उसका pattern है because A plus means a single A or two A's or three A or four A or any number of A's so it represents all these elements ठीक है ठीक है ठीक है अच्छा L2 को आप एक और तरीके से भी generate कर सकते हैं तो यह जाद रहिए कि किसी भी language की regular expression unique होना जुरूरी नहीं है ठीक है for example जिस तरह set of numbers from 1 to 5 को आप यह भी लेख सकते हैं set of natural number from 1 to 5 यह set of whole number from 1 to 5 तो A की जिसको आप कई दुरस तरीकों से define कर सकते हैं इसलिए set L2 जो है इसको आप A A star से भी define कर सकते हैं A A star means के एक A to compulsory है उसके बाद क्योंकि देखें इन सब में A A compulsory है यह एक A compulsory है उसके बाद you can have any number of A's because A star means even empty तो अगर empty है तो simple A ठीक है और अगर empty नहीं है एक A A star generate करता है तो it become two A's 3 करता है तो 3, 4 करता है तो 4 तो यह सारे का सारे set जिस तरह A plus से generate हो सकता है तो A A star से भी generate हो सकता है और अगर आप इसको A star A लिखना चाहें तो तब भी कोई फरक नहीं है A star means there is nothing in the beginning and there is an A at the end तो आप आखरी वाले A को यह वाला एक consider कर लें इन सब में से और A star का मतलब anything that comes before this ठीक है न तो A A star और A star A in this case it is the same ठीक है यह इता बड़ा मसला नहीं है और आप regular expression को combine भी कर सकते हैं जिससे आप लिख सकते हैं A plus यह A plus B लिख सकते हैं ठीक है A star plus B star लिख सकते हैं तो A dot B लिख सकते हैं A star dot B star लिख सकते हैं और simple A star यह A plus तो आप लिखी सकते हैं तो यह सारे operation इसमें चलते हैं यह और operation भी चलता है and mean concatenation operation भी चलता है clean star भी चलता है और clean plus operation भी चलता है तो यह वाला plus और यह वाला plus फरक यह वाला प्लस normal प्लस है और union के लिए आता है और यह वाला प्लस जो के super script की font ने लिखा जाता है इसको clean plus यह simple plus operation भी कभी रेफर कर दिया जाता है ठीक है तो अब हमारे पास recursive definition क्या हो सकती ठीक है किसी भी language की तो देखें alphabet set के अंदर suppose अगर हमारे पास A और B है ठीक है तो हमारे पास अगर simple regular expression जो सबसे basic regular expression है वो कौन से हैं बई empty empty is a regular expression जिससे string कौन सा बनता है empty बनता है बस और कोई नहीं बनता अजा simple A is a regular expression बई A से कौन से string बनते हैं बई सिर्फ A ही बनता है और कुछ नहीं बनता simple B B से सिर्फ B ही बन सकता है ठीक है तो यह तीन अलग-अलग basic regular expression ऐसी है जिन से सिर्फ एक-एक string बन सकता है ठीक है तो every letter of the alphabet set यह alphabet set में दो थे थे तो हमने दो include किये including empty means lambda is a regular expression तो यह तीन regular expression अब इनहीं की base पे आप मजीद regular expression बना सकते हैं कि suppose if r1 and r2 are two regular expressions then if you write any regular expression in bracket it itself is a regular expression तो अगर आप लिखते हैं a और उसको bracket में आप बन कर देते हैं तो it means it is a regular expression it is again a regular expression तो यह भी एक regular expression बन जाती है और अगर आप उनको concatenate करते हैं suppose you write a and then again a तो यह भी regular expression है यह अगर आप लिखते हैं b a लिखते हैं किसी भी दो को concatenate कर देते हैं तो it's a regular expression आप इसको यानि bracket a bracket और b को concatenate करते हैं तो यह भी एक regular expression है क्योंके recursive definition के जरी हम इसको build कर सकते हैं और अगर आप किसी भी दो regular expression के दर्मयान प्लस लिख दें ठीक है for example a plus this a b और b a plus a a तो तब यह एक regular expression है अगर आप इसके गिर्द bracket लगा दें तो यह regular expression अभी एक नई regular expression बन गई इस regular expression के ऊपर अगर आप star लगा दें तो यह एक नई regular expression बन गई इस regular expression को आप 20 से concatenate कर दें तो आपका पास एक और नई regular expression बन गई तो आप इन rules के जरिए सारी की सारी regular expressions को build कर सकते हैं ठीक है तो regular expression एक अलग तरीका है languages को represent करने का वो जितनी भी possible regular expression लिखी जा सकती है उनको आप इस recursive definition के जरीए आप उसको build कर सकते हो आप उसको construct कर सकते हो ठीक है तो formal languages की definition में हमने 5 तरीके पढ़ दिये language को define करने के कौन सा पढ़ा हमने तरीका हमने पढ़ा जी सबसे पहले set builder notation descriptive form और table or form यह वो तीनों forms हैं जो आप पहले metric FSC हैं A level, O level के अंदर पढ़ चुके हैं फिर अब हमने recursive definition को पढ़ा पिछला lecture के अंदर और आज हमने regular expression को देखा कि यह क्या होते हैं ठीक है इसकी मजीद examples अगली slide के अंदर आ रही है अगले lecture के अंदर formal languages को define करने का एक निया method आएगा जिसको हम कहेंगे FA, finite automata जिसको आप graph के जरी भी represent कर सकते हैं और जिसको आप transition table के जरी भी represent कर सकते हैं ठीक है और उसको represent करने के कई methods हैं ठीक है और आप उसको mathematics के लिए core form में represent कर सकते हैं definition form के अंदर भी ठीक है और इसके लावा ट्राइशन ग्राफ्स हैं NFA, MT है यह सारे languages को define करने के method हैं और यह हम आगे जाएंगे Turing machine तक यह सारे के सारे हम असल में इसमें पढ़ेंगे क्या समझे सट theory में सिर्फ एक topic पढ़ना है आटोमेटा के अंदर वो क्या कि हम language को define कैसे करेंगे हम language किसी भी language को मुख्लिफ form के अंदर define कर सकते हैं तो वो कौन-कौन सी forms है लेंग्विज की टाइप के ओपर कि हम उसको किस फॉर्म क्योंकि जाहरी बात है हर लेंग्विज हर फॉर्म में define नहीं हो सकती नौन डेगूलर लेंग्विज जो है वो आप उनकी रेगूलर एक्सपेशन नहीं बना सकते तो वो चीज़ें खेर आगे चलके इंशला तला आपको समझ में आ जाएंगी ठीक है अब हम वापिस आते हैं अपनी रेगूलर एक्सपेशन की तरफ क्योंकि हमने रेगूलर एक्सपेशन को देखना है और आज इसी को हमने कवर करना है देखो consider a language that is empty 1x2x3 and then अबको infinity ठीक है और alphabet set में एक ही element है ठीक है तो हमें पता है हम इसको क्या लिख सकते है it is x star x star means any possible combination of x including empty string अब उसको x star के दोर पे लिख सकते हो और अगर आप चाहो तो इसको sigma star भी लिख सकते हो क्यों क्योंकि sigma में यहां एक ही element है तो here sigma star and x star इस form में लिखते हो x star को यह इस form में लिखते हो clean star को it is just the same ठीक है तो it will define this language तो यह एक regular expression बन नहीं है तो आप इसको x plus क्या तोर पे लिख सकते हैं अब हम एक आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा ठीक है consider another language L consistent of all possible strings defined over a b ठीक है इस alphabet set से जितने भी string बन सकते हैं वो सारे के सारे यानि mtb single a b single b b two a's two base b combination of a b's a b a b a b a b b a a b b a b a b a b a b a b b a b a b b a b a b b a b a b b b b कोई भी possible combination जो भी combination आप सोच सकते हैं वो है all possible strings all possible combination of a's and b's जिसको हम sigma star भी लिख सकते हैं ठीक है तो sigma star means all possible combination of a's and b's तो चुक्के sigma के अंदर अभी element कितने हैं दो तो आप इसको इस form में भी लिख सकते हैं बिखास sigma means this set a b तो sigma star means a b set whole star it is just the same लेकिन यह regular expression नहीं है regular expression में हम यह bracket इस्तमाल नहीं करते हैं हम parentheses इस्तमाल करते हैं ठीक है भई ए यह यह बी के सारे possible combination और दरम्यान में हम symbol लगाते हैं plus का plus means और यह यह हो सकता है यह भी हो सकता है यह इन दोनों को मिला के कोई भी possible combination star indicates that including empty ठीक है तो यह सारे के सारे हम इसको denote करते हैं यह वली चीज़ यह वली चीज़ और यह वली चीज़ सेम हैं लेकिन regular expression इसमें हम इसको कहेंगे और regular expression की definition में हमने देखा कि parentheses हैं और यह braces नहीं है ठीक है और regular expression के अंदर जो है वो alphabet set में से elements आ रहे होते हैं खुद alphabet set count नहीं हो रहता है यह और बात है कि sigma star is considered a plus b whole star in this case so it is just the same ठीक है तो यह हमारे पास regular expression होगी ठीक है तो अगर आपको थोड़ी बहुत समझ में आ गई है कि regular expression क्या होती है तो इस question को solve करने की कोशिश कीजिए it is just for your practice it is not graded क्योंकि मुझे पता है अभी graded तक महुंचने में थोड़ा वक्त लगेगा ठीक है तो मैं अचानक आप इतना बोज नहीं ठालूंगे जितना परदाश नहीं कर पारे ठीक है at the end of the lecture maybe we have or after some slides maybe we have a practice assignment or something like that लेकिन यह है कि अभी उतनी बेस नहीं बनी है ठीक है तो यह language है इसमें और alphabet set हमारे पास वही a भी है इसमें वो सारे के सारे strings है that have exactly double a ठीक है दो a अकठे डबल a मीन्स दो a अकठे तो दो a अकठे तो compulsory है ठीक है और exactly double a का मतलब है कि a हैं भी double है और सिर्फ double a और सिर्फ double a एगजक्ट डबल a मीन्स अउनली two a's अब a's और मज अधीद नहीं add हो सकते ठीक है इस language के हर string के अंदर हर word के अंदर दो a's हैं compulsory है adjacent है ठीक है और दो से ज्यादा नहीं है अच्छा 20 के बारे में कोई restriction है नहीं तो इसका मतलब it can precede and follow any number of b's any number of b means b star ठीक है तो यह हो गई इसकी regular expression develop expression के होड़ेगी b star a a b star it means any number of b's then exactly two a's ठीक है और exactly a double a and then any number of b's तो यह वो pattern है यह वो formula है यह वो common property है दूसरे अंदाज में जो के इस language के सारे के सारे words में पाई जाती है ठीक है अब question थोड़ा सा change हो रहा है पहले था exactly double a अब यह है नहीं exactly two a's अब इस यहां पर क्या है दो a's हैं लेकिन उनका consecutive होना उनका adjacent होना उनका अकठे होना यह जरूरी नहीं है बाकी language वही है तो दो a's हैं हाँ इसके शुरू में there may be any number of b's और there may be any number of b's at the end of these two a's लेकिन दर्मयान में भी इनके एक any number of b's हो सकते हैं ठीक है ठीक है इसमें और पहले में फरक यह था उसमें दो a's के अकठे आने चाहिए थे exactly a double a double a means दो a अकठे यहां क्या exactly two a's यह नहीं अब यह restriction नहीं है कि उनके दर्मयान कोई gap हो यानि कोई और character होगा या नहीं होगा जब कोई restriction नहीं है तो हम भी उसको बहुत without any restriction उसको हम जहें consider करेंगे ठीक है तो it will become b star a b star a b star ठीक है अब यहां पे क्या a language l of strings of even length defined over this even length का मतलब यह है कि even numbers are 0,2,4,6,8,10 up to infinity तो string की length यह 0 होगी यह 2 होगी यह 4 होगी यह 6 होगी यह 8 something like that तो अगर हम शुदू करें string की length है दो ठीक है तो string की length 2 का मतलब यह है कि पहला element a या b में से कोई हो सकता है और दूसरा element b a या b में से कोई हो जाएगा तो string की length हो जाएगी 2 अगर मैं इस पे star apply कर दूँ होल के उपर तो इसका मतलब 2-2 का कोई भी possible combination यानी it may be empty तो empty को जिकर देगा generate अब यहां से 1 a या b मैं से कुछ आजएगा suppose a और यहां से क्या आजएगा suppose a to बन जाएगा double a और यहां से अगर b आता हों से बन जाता A B और अगर यहां से हम a और b मैं से b को consider करता हुए इत वस बी और इदर से दो possibilities B, A और B, B ठीक है तो A plus B, A plus B से length 2 के ये 4 possible words ही बन सकते थे ठीक है, अब इन 4 possible words का whole star, whole star means this thing के इन चारों का कोई भी possible combination including empty अगर empty है तो string generate होगा null ठीक है और अगर इनका combination ऐसा है single single तो it will become aa it will become ba it will become bb or it will become what is left a b ठीक है और अगर possible combination में तो any number of aas, aas, bas यह bas हो सकते हैं ठीक है bb's तो लेकिन जो भी इनका combination होगा यह even length कहीं होगा क्यों उसकी वज़ा यह है कि repeat तो यही pattern हो रहा है और यह even generate करता है तो यहां यह कुछ generate नहीं करेगा empty means null यह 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 दो है यह चुकर यह इन चारों में से किसी एक को represent करते हैं ठीक है तो it will generate any of these तो यह भी even length है यह इनी के combination इनी चारों के combination ठीक है तो even number के combination भी even ही होते हैं इसलिए यह even length ही generate होगी इस से odd length generate नहीं हो सकती ठीक है अगर odd length का कहा जाए तो देखें same वही even के साथ अगर हम एक a या एक b add कर दें चाहे शुरू में या बाद में that will become odd length तो यह बिलकुल असान था ठीक है odd starts from zero तो उसके साथ अगर आप शुरू में या बाद में a या b में से कुछ भी add कर दें या शुरू में या बाद में एक a या एक b तो its length will become odd क्योंकि even के अधर one plus या एक even length के string में एक string या एक character का इजाफा करने से वो odd length के string बन जाता है ठीक है यह topic बहुत mathematical है और इस पर अच्छी खाजी practice चाहिए आप लोगों को बच्छो इस lecture को एक दो दफा सुनने की जुरूआ था आपको ठीक है कम असकम और इन examples को भी दो दफा करने की जुरूआ था अब एक task है बच्छो आप लोगों के लिए ठीक है इसको आप लोग कर लीजे consider a language defined over alphabet set a b of words ending in b और अगला है not ending in a तो देखो ending in b और not ending in a में फरक है के नहीं इस तरह की मैंने आपको एक class task दी हुई है इससे मिलती जुलती ठीक है पहली class task के अंदर पहली या दूसरी class task में तो अगर उदर आपने क्यों गल्दी किये तो आप यहां पे ना करना ठीक है इसको हल कर लेना खुद से और यह है जो आपकी graded class task है जब थोड़ी बहुत base बन गई तो अब आपको एक चोटी सी graded task दे देनी चाहिए ठीक है देखो एक language है जिसका हमने नाम कुछ भी रखा एक compound character है यहां उसमें symbol ज्यादा है that is 00 but it is still one character ठीक है और दूसरा है हमारे पास one तो having an even number of 00's 00's means यह 001 character है तो even number of 00 means either no 00 or two 00's and three 00's ठीक है and even number of ones तो even number of ones means either no one either two ones either four ones ठीक है इस तरह तो उससे जो words बन सकते हैं वो कुछ table or form के अदर लिखे हुए है ठीक है तो आपको इसको regular expression की form में बताना है ठीक है आपके बस वक्त है आप हर तरह का resource इस्तमाल कर सकते हैं आप इसमें discuss कर सकते हो आप internet पे देख सकते हो book देख सकते हो कहीं से कुछ भी देख सकते हो ठीक है तो इसमें थोड़ा सा आपको effort करने पड़ेगी आपको हर तरह की discussion की पूरी जा सकते हो ठीक है किसी से सीनियर से किसी से भी अलागे यह वो question हो जो मैंने उनको नहीं दिया होगा मेरे question हमेशा change होते है तो फिर भी अगर शायद वो आपकी कोई help कर सके हैं ठीक है अच्छा अगर दोर हमने पहले एक बात की थी कि एक की language को कई जरी के से define किया जा सकता है तो इससों फरक नहीं पड़ता है तो इसका मतलब एक की language की regular expression भी हो सकती है जैसे कि हमने यहाँ पे किया कि यह दोनों एक ही regular expression है यानि regular expression तो अलग अलग है लेकिन एक ही language को denote कर रह है ठीक है तो इसका मतलब की दोनों equivalent regular expressions हैं तो two regular expressions are said to be equivalent if they generate the same language ठीक है मिसाल के दोर पे regular expression one है ठीक है a plus b whole star mean any convention of a's and b's लेकिन आखर में क्या आएगा यहाँ दो a's यहाँ दो b's इसको अब अलग लग लिखना चाहें तो a plus b whole star के आखर में या a a आएगा यहाँ a plus b whole star के आखर में b b आएगा तो it is just the same it will generate or it will recognize or generate जो भी आप कहना चाहें the same language यह एक ही language को represent कर रहे है एक ही set को represent कर रहे हैं लेकिन मुक्तिव अंदाज से लिखा हुआ so there may be two or more regular expression for the same language but semantically they will be equal इनके दरम्यान semantically किसी किसम का फरक नहीं होगा ठीक है they are the same so they are called equivalent regular expressions ठीक है उसको हम यानि उस set of words यानि उस language को हम क्या कहते है regular language कहते है आगे चलके आप देखेंगे बहुत सी languages ऐसी है जिनकी जिनको हम descriptive form में तो लिख सकते है और मेभी उसकी आपरी गर्जव या की और form में definition भी आप उसकी दे दे लेकिन आप उसकी set builder form में definition दे सकते हैं लेकिन आप उसको regular expression की form में नहीं दिख सकते हैं क्योंकि हर एक चीज़ की limitation होती है तो इस तरह से वो non regular languages कहलाते हैं ठीक है और उनका दैरा भी बहुत बड़ा है काफी languages ऐसी हैं जो हमारे पास non regular languages हैं ठीक है तो regular languages वो languages हैं जिनको हम regular expression की form में represent कर सकते हैं बस इस से ज़्यादा नहीं ठीक है अच्छा जो regular expressions के rules है वो regular languages में भी चलते हैं कैसे if r1 and r2 are regular expressions corresponding to two regular languages namely l1 and l2 तो अगर हम एक ऐसी ऐसा देखें l1 और l2 एक सेट है यह दो अलग अलग सेट्स है languages के जिनको को कोई दो regular expression r1 और r2 रिप्रेजेंट कर रही थी ठीक है अब यह जो अगर इन दोनों सेट्स को हम union ले लें और इन दोनों सेट्स को मिला के एक बड़ी language हमने बना ली तो उसकी regular expression क्या हो सकती है तो कहते हैं उसकी एक regular expression r1 plus r2 हो सकती है अब simply r1 plus r2 लिख दो that will be the regular expression for l1 union l2 ठीक है इसी तरह r1 r2 can be the regular expression for language l1 l2 l1 l2 क्या चीज़ है it is not intersection याद रखिएगा तो union के बाद हमेशे intersection का number नहीं आता it is concatenation ठीक है कि l1 l2 के अंदर वो words है जिन का पहला पार्ट इस language से है और उस word का दूसरा पार्ट यानि वो सारे के सारे compound words है ठीक है दो words से मिलके बना जैसे book shelf यह दो words से मिलके एक word बना है ठीक है तो for example book belong करता है l1 से और shelf belong करता है 11 स्टार के लिए कि अगर हमने उस language ही को alphabet set consider कर लिया और उससे एक नहीं language बना लिए 11 स्टार तो उसके लिए regular expression दुबारा से generate करने की जुरूरत नहीं है जो पहरे regular expression थी उसके उपर से अफ स्टार लगा दें that will become the same यह उसको represent कर पाएगी ठीक है अच्छा देखें हमने पहले बात की कि कुछ languages regular हैं कुछ non-regular है regular languages वो हैं जिनको हम regular expression की form में लिख सकते हैं और non-regular languages वो हैं जिनको हम regular expression की form में नहीं लिख सकते तो regular expression जिसकी हम बना सकें जिस भी language की वो regular language होगी यहां एक point समझिए कि अगर एक language finite है और उसके अंदर suppose पांच करोड वर्ड हैं उससे ज्यादा नहीं है तो क्या आप उसकी regular expression बना सकते हैं बिलकुल बना सकते हैं कैसे भई पहला word प्लस दूसरा word प्लस तीसरा word प्लस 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 आखरी word चाहे वो 10 करोड़वा लफज था या 20 करोड़वा finite तो इतनी लबी regular expression अगर हमने भी किसी की बना दी अगर हम सारे words को लिखकर दरम्यान में प्लस लगा दें तो ये एक बहुत बड़ी regular expression बन जाएगी तो as far as a set is finite it cannot be non regular ये याद रखिएगा जब तक कोई set finite है चाहे उसमें 20 करोड 25 करोड 30 करब ही elements क्यों नहीं है words क्यों न लिखकर दरम्यान में प्लस लगा कर एक बड़ी regular expression generate की जा सकती है तो जब regular expression generate की जा सकती है तो वो क्या बन जाता है regular language बन जाती है तो याद रखिएगा कोई भी finite language ऐसी नहीं है जो non regular हो हर finite language एक regular language होगी ठीक है तो इसका मतलब अगर कोई finite language है तो उसके ओपर आपने ये करना के वो regular है के regular नहीं है वो regular ही है ठीक है non regular languages वहीं होगी जो infinite होगी हमेशे से ठीक है अच्छा ये आज का topic था हमारा और आज के topic तक class number one से आज class number five तक जितना कुछ हमने बढ़ा है ठीक है तो अगले week में हफते के दिन ही पूरा एक हफते का time है आपका कुछ भी discuss कर सकत है मुझसे ठीक है जहाँ problem हो मुझसे जो है आप समझ सकते हैं यह assignment online quiz होगा आपका और यह quiz भी कमस कम 20-25 मिनट का होगा ठीक है तो यह it will not be just के भई 5-10 मिनट के दो-3 question होगे it will be a proper quiz ठीक है आप समझे एक चोटा सम मिनी mid term इस तरह के quiz में लेता हूं कभी कभी मेरे quiz 50-50 मिन नहीं था तो मैंने 50-50 मिनट के तीन quiz लिये थे ठीक है तो यह that was in fact a replacement for mid term तो अभी भी हमें नहीं पता mid term होगा के नहीं तो आपके quiz जो होगे उनकी weightage भी होगी अच्छी खासी और वो quizzes it will be just like a mini mid term ठीक है तो आप इसको अच्छी तरह से prepare कीजेगा हमने जितने topics अभी तक पढ़े हैं कुछ चंद ही पढ़े हैं ठीक है ज्यादे topics भी नहीं पढ़े तो यह कि आपको इंशालात Allah आसानी हो जाएगी इसको जाना prepare करने में और mark के point of view से भी ठीक है तो अपन जाएगी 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 जाए